नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate D P Pandey. एक दोस्त ने सवाल किया है कि दोष मुक्ति कितने तरह की होती है और किस तरह की दोष मुक्ति का government_job पे प्रभाव नहीं पड़ता। दोस्तों, जहां तक दोष मुक्ति की बात आती है तो अक्सर ये देखा गया है कि दोष मुक्ति इस तरह की होती है कि एक तो संदेह का लाभ देकर छोड़ दिया जाता है, दूसरा यह है कि अभियोजन पक्ष ने अपना साक्ष्य सबूत रखने जो रखा उससे कुछ साबित नहीं कर पाया, इस वजह से अभियुक्त को दोष मुक्त किया जाता है। जो संदेह का लाभ होता है वो अक्सर अभियुक्त को मिलता है। अगर जहां भी ऐसी स्थिति आती है कि कहीं ऐसा ना हो कि वो दोषी है नहीं है, जैसे ही संदेह क्रिएट होता है तो उसका हमेशा लाभ अभियुक्त को मिलता है और वो छूट जाता है, संदेह का लाभ उसे मिल जाता है। लेकिन वहां पर जहां साक्ष्य और सबूतों के अभाव में या साक्ष्य सबूत जो रखा गया न्यायालय के समक्ष दिया गया उसमें कुछ ऐसा नहीं मिला कि दोष सिद्ध किया जाए, तो ऐसी स्थिति में दोष मुक्त कर दिया जाए। अब दोनों स्थितियां हैं जो चाहे वो संदेह का लाभ हो, चाहे वो दोष मुक्त ऐसे ही किया गया हो कि कोई साक्ष्य और सबूत ऐसा नहीं बताता कि दोष, अ, सिद्ध हो सके, तो दोनों ही स्थिति में नौकरी पर कोई असर नहीं पड़ता, दोष मुक्त हुए हैं चाहे जिस स्थिति में हुए हैं। हालांकि पुलिस संदेह की लाभ की स्थिति में समस्याएं क्रिएट करती हैं पुलिस के वेरिफिकेशन वगैरह में, या वह डिपार्टमेंट उसको लेके बड़ा रिजिड रहता है कि नहीं आपको संदेह का लाभ मिला है, तो इस आधार पे आप उच्च न्यायालय वगैरह में इस तरह की अपील कर सकते हैं, इस बात की याचिका दाखिल कर सकते हैं कि आपको दोष मुक्त किया गया है, उसके बावजूद भी इस नौकरी में इस तरह से रोका जा रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग जॉब में गए भी हैं कि मुकदमा चल रहा है फिर भी उनको जॉब इसलिए मिला है कि जब तक वो मुकदमा चलता है तो दौरान विचारण किसी को कैसे मान लिया जाए कि वो अभियुक्त है, जब तक कि उसका जजमेंट नहीं आ जाता। तो अगर दोष मुक्त हो गया है चाहे जैसे हो गया तो government_job पे उसका कोई असर नहीं होता तब तक जब तक कि कोई अपील न हुई हो उस आर्डर को, उस कोर्ट के जो निचली कोर्ट है उसके आर्डर को पे स्टे न लग गया हो। तो यदि अपील नहीं हुई है, अगर आप दोष मुक्त हैं तो सारी स्थिति ठीक है, आपको government_job मिलेगा, वो चाहे जिस तरह से हो। तो I hope कि इस वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।